जय हिंद साथियों, जैसा कि आप लोगों ने यूपी ट्रिपल एस सी का बहुत से स्टूडेंट्स ने फॉर्म फिलअप कर दिया होगा और बहुत से स्टूडेंट्स आज या कल में फॉर्म फिलअप कर देंगे। बहुत से स्टूडेंट्स का डाउट यही था कि सर जो हम लोगों ने यूपी ट्रिपल एस सी के लिए अब पीटी एग्ज़ाम होगा, जैसा कि आप लोग को पता ही होगा, क्योंकि अगर आप लोग पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता है तो आप लोग डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे, यानी कि जो लेखपाल और आपकी ग्रुप सी की वैकेंसियाँ आएंगी उसके लिए आप एलिजिबल ही नहीं होंगे। तो सबसे पहले आपको पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा। अगर आप पीटी एग्ज़ाम नहीं निकाल पाते हैं तो आप लोग किसी भी यूपी ट्रिपल एस सी की वैकेंसी आप लोग फॉर्म का फिलअप नहीं कर पाएंगे। उस स्टूडेंट्स का डाउट था कि सर क्या यूपी पुलिस में भी या यूपी, यूपी पुलिस की जो वैकेंसीज आएंगी कांस्टेबल की बावन हज़ार वैकेंसी जैसे कि आपको पता है कि आने वाली हैं, तो क्या यूपी ट्रिपल एस सी की क्या पीटी एग्ज़ाम यूपी पुलिस में भी लगेगा? ये स्टूडेंट्स का डाउट था। और डाउट था कि सर इसका सिलेबस क्या होने वाला है, जिसके लिए हम लोग प्रॉपर तैयारी करने लगे कि आप इसका सिलेबस बता दीजिए। तो आज की इस वीडियो में आपको सिलेबस पता चलने वाला है और किन पोस्ट के लिए आपको पीटी एग्ज़ाम देना होगा, कि जिन पोस्ट के लिए पीटी एग्ज़ाम यानी प्राइमरी एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी जो पीटी एग्ज़ाम होगा वो किन पोस्टों के लिए देना होगा और इसमें नंबर ऑफ़ क्वेश्चन कितने आएंगे, इसमें निगेटिव मार्किंग रखी गई है या फिर नहीं रखी गई है, इसका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, इसका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, इसमें निगेटिव मार्किंग कितनी रखी गई है, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आएंगे और इसमें सिलेक्शन जो इसकी रिजल्ट डिक्लेरेशन होगा वो कितने ईयर तक वैलिड होगा। यही सब आपके डाउट्स होंगे कि जो सर पीटी एग्ज़ाम मान लीजिए अगर हम लोग क्वालिफाई हो जाते हैं वो कितने साल तक वैलिड होगा। यही सब आपके डाउट्स आज की इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी पुलिस की कोई भी अपडेट, यूपी गवर्नमेंट की अपडेट, यूपी यूपी राज्य की, यूपी स्टेट की कोई भी वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले सबसे आपको हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा दी जाती है। चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं वैलिडिटी की कि ये कितने ईयर तक वैलिड होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने गूगल क्रोम में सर्च मारा था UP triple S C P T exam result valid year, यानी कितने तक वैलिड था। तो इसमें क्या स्क्रॉल करके आया यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं UP triple S C P T stand for UP triple S C preliminary eligibility test, दस for the candidates will be score based on the percentile and the secure and valid for one year. जो हाईलाइट करने वाली बात है, यानी कि ये जो आपका रिजल्ट रहेगा वो सिर्फ वन ईयर के लिए ही वैलिड होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा साफ साफ लिखा हुआ है कि जो आप लोग पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई होंगे यूपी ट्रिपल एस सी से, यानी यूपी ट्रिपल एस सी की बात कर लें तो यूपी ट्रिपल एस सी में जो पीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा वो आपके लिए वन ईयर वैलिड होगा। अब बात कर लेते हैं कि वन ईयर वैलिड के लिए कौन-कौन सी पोस्ट आप लोग फॉर्म फिलअप कर पाएंगे जो यूपी गवर्नमेंट के द्वारा रिलीज़ की जाएंगी। क्या यूपी पुलिस में भी इसका अब नेक्स्ट जो यूपी पुलिस की वैकेंसीज आएंगी बावन हज़ार कांस्टेबल वैकेंसी, तो क्या उसमें भी पीटी एग्जाम देना होगा? ये स्टूडेंट्स के डाउट थे, चलिए उसको भी क्लियर कर लेते हैं। यहाँ पे हम यूपी ट्रिपल एस सी की मेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे खोल के देख लेते हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता होगा ये ग्रुप सी की वैकेंसी है। यूपी ट्रिपल एस सी की जो वैकेंसीज़ हैं वो ग्रुप सी के लिए जितनी भी वैकेंसीज आती हैं उसके लिए पीईटी एग्ज़ाम देना होगा। अब आप लोग बोलोगे sir PET exam group C की कौन कौन सी वैकेंसीज होंगी, तो यहाँ सबसे पहले बात कर लेते हैं UP triple S C post, जो कि आप लोग के लिए यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा UP triple S C post PET post. तो सबसे पहली पोस्ट आ जाती है जूनियर असिस्टेंट के लिए आप लोग को पीईटी एग्जाम देना होगा। जिनका जिनका मैं बताऊंगा अभी आपको सभी के लिए पीईटी एग्जाम देना होगा। अगर आप लोग पीईटी एग्जाम क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं तो आप लोग इसका फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। पीईटी एग्जाम को आप लोग क्वालिफाई करने के बाद सिर्फ आप लोग को एक एग्जाम और देना होगा। जैसे जूनियर असिस्टेंट का पीईटी एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आप लोग एक एग्जाम और देना होगा। जैसे आप एग्जाम क्वालिफाई हो जाते हैं आप लोग का फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। इसमें कोई मेडिकल आपका नहीं मांगा जाता है, ना आपका कुछ मेडिकल एडिकल कुछ भी नहीं होता है। ये ग्रुप सी की वैकेंसीज होती हैं और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद आपकी ज्वाइनिंग दे दी जाती है। और वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहले विजिट कर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि यूपी पुलिस की, यूपी गवर्नमेंट की कोई भी अपडेट, यूपी स्टेट की कोई भी अपडेट सबसे पहले सबसे आपको हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा दी जाती है। सबसे पहले पोस्ट की बात कर लेते हैं, जूनियर असिस्टेंट की है। सेकंड बात कर लेते हैं स्टेनोग्राफर के लिए भी आपको यूपी ट्रिपल एस सी में पीटी एग्जाम देना होगा। दूसरी आती लेखपाल, जो कि काफ़ी दिनों से नहीं आए हैं, और फॉरेस्ट गार्ड की भी अब आपको यूपी ट्रिपल एस सी में पीटी एग्जाम देना होगा। जैसा कि फॉरेस्ट गार्ड का अभी तक एक यूपी में फॉर्म फिलअप हुआ था यूपी फॉरेस्ट गार्ड का, लेकिन अभी तक उसका एग्जाम नहीं कराया गया है। लेकिन अब जब भी फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसीज आएंगी तो उसके लिए आपको पीटी एग्जाम देना होगा। जूनियर इंजीनियर के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, ड्राइवर के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, लोअर पीसीएस के लिए भी आप लोग को पीटी एग्जाम देना होगा, can supervisor के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, और वीडियो यानी ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, ग्राम पंचायत अधिकारी के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, मंडी परिषद के लिए भी आपको पीटी एग्जाम देना होगा, ट्यूबवेल ऑपरेटर, फार्मिस्ट, ड्राफ्ट्समैन, इन सभी के लिए आपको पीटी एग्जाम देना होगा। नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं, और भी बहुत हैं, तीन और रह गए। युवा विकास अधिकारी, जिसका कल ही रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट 2019 का कल ही रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट आया हुआ है। यू युवा विकास दल अधिकारी का आप लोग सरकारी रिजल्ट में देखा होगा आप लोगों ने, और कंप्यूटर ऑपरेटर और लैब टेक्नीशियन, इन सभी के लिए आप लोग को पीटी एग्ज़ाम देना होगा। अब बात कर लेते हैं कि इसका पेपर ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, क्योंकि ये स्टूडेंट्स के बहुत डाउट थे और नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आएंगे और सिलेबस कितना होगा, ये सब चलिए बात कर लें। उससे पहले वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। पूरे यूट्यूब चैनल पर आपको कोई भी ऐसी जानकारी, कोई भी अपडेट ऐसी नहीं देता है। चलिए अब ऑफलाइन एग्जाम होगा कि ऑफलाइन एग्जाम होगा उसके डाउट्स को क्लियर कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं प्रारंभिक आरक्षी परीक्षा के पाठ्यक्रम तय की। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटर स्तर की होगी परीक्षा, यानी जो यूपी ट्रिपल एस सी का जो पीईटी एग्ज़ाम होगा वो ट्वेल्थ लेवल का रखा जाएगा। इसमें 120 मिनट हल करने के लिए दिए जाएंगे और 100 बहुविकल्पी प्रश्न यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, यानी कि दो घंटे का आप लोग के लिए समय रहेगा। दो घंटे आपको, दो आवर यानी दो घंटे आपको दिए जाएंगे। और नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात कर लें तो हंड्रेड क्वेश्चन रहने वाले हैं। यहाँ पे हम हाईलाइट करके दिखा देते हैं, माइनस मार्किंग का प्रावधान, प्रत्येक गलत उत्तर अंक में कटेगा एक चौथाई अंक, यानी कि one by four minus marking है। वन बाई फोर सर कितना होता है तो point zero two, point five two, point two five number होता है। यानी कि अगर आप चार गलत आंसर करते हैं, यानी कि चार रॉन्ग आंसर करेंगे तो आपका एक राइट आंसर कट कर दिया जाएगा, यानी कि जो आपने एक राइट आंसर किया होगा उसे गलत कर दिया जाएगा, यानी कि अगर आप लोग अगर चार गलत आंसर करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पैंतीस लाख से अधिक आवेदन मिल सकते हैं, ये सरकार ने पहले ही बता दिया है, यूपी ट्रिपल एस सी ने पहले ही बता दिया था पैंतीस लाख से अप्रॉक्सीमेट ज़्यादा ही आने वाले हैं, क्योंकि आप पता है लेखपाल वीडियो के लिए सभी लोग दिन डेली से बहुत इंतज़ार कर रहे थे। बात कर लेते हैं कि उन्होंने कहा है कि जो पीईटी एग्ज़ाम होगा वो एक हफ्ते के अंदर रिलीज़ कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हिंदुस्तान का न्यूज़पेपर है, उसी में लिखा गया अब एक हफ्ते में भर्ती की परीक्षाओं के नतीजे, यानी कि जो पीईटी एग्ज़ाम होगा वो एक हफ्ते के अंदर ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। इसका जैसा कि आप लोगों ने देखा है इसका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और एक हफ्ते के अंदर इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा पीईटी एग्ज़ाम का। यहाँ पे आप देख सकते हैं समूह गा पर प्रारंभिक भर्ती परीक्षा में निगेटिव मार्किंग, जैसा मैं बता दिया है कि दो घंटे में समूह गा यानी ग्रुप सी की वैकेंसीज होंगी और ये गलत पे चार अंक one by four number minus marking रखी गई है यूपी ट्रिपल एस सी में पीईटी एग्जाम के द्वारा। चलिए अब सिलेबस की भी बात कर लेते हैं, उससे पहले वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है शासन के मंजूरी के बाद ऑनलाइन होगा पाठ्यक्रम, यानी शासन ने मंजूरी दे दी है जिसके लिए अब ऑनलाइन इसका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। लास्ट आपका यूपी सरकार के द्वारा है, वो हो सकता है इसका एग्ज़ाम ऑफलाइन भी करा दे, हो सकता है कि ऑनलाइन करा दे, लेकिन ऑनलाइन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ऑफलाइन के कोई भी चांसेस नहीं है। ऑनलाइन ही इसका एग्ज़ाम कराया जाएगा और वन वीक के अंदर इसका रिजल्ट, पीईटी का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। चलिए अब इसके सिलेबस की भी बात कर लेते हैं कि इसका सिलेबस कितना रखा जाना है और नंबर ऑफ क्वेश्चन आप देख ही चुके हैं, एक सौ बीस क्वेश्चन आएंगे, सॉरी सौ हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और एक सौ बीस क्वेश्चन आपको एक सौ बीस मिनट का टाइम दिया जाएगा, यानी कि दो आवर आपको दिए जाएंगे पूरे पूरे और हंड्रेड क्वेश्चन रखे जाएंगे। One by four minus marking रखी गई है, यानी कि पॉइंट टू फाइव यानी zero point two five minus marking रखी गई है। अगर आपका एक भी आपके अगर चार गलत आंसर होते हैं तो आपका जो एक राइट किया गया है उसको आपको कट कर दिया जाएगा। चलिए अब सिलेबस की बात कर लेते हैं कि क्या इसमें इंग्लिश आएगी, मैथ आएगी, जो सिविक्स आएगी, ज्योग्राफी, कितने कितने नंबर आने वाली है। और वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। पूरे यूट्यूब चैनल पे आपको कोई भी वैकेंसी की ऐसी अपडेट आपको नहीं देता है। चलिए सिलेबस की भी बात कर लेते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर अठारह से चालीस के बीच में आपकी एज है तो आप UP triple S C P E T का फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप टेंथ पास भी हैं तो भी आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास हैं, ग्रेजुएशन है, जो भी आपकी जितनी भी आपके क्वालिफिकेशन हो तो फिर भी आप फॉर्म भर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं जो एग्जाम सिलेबस 2021 में उसमें पीईटी के एग्जाम में क्या आने वाला है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंडियन हिस्ट्री की, जो कि पाँच नंबर की आएगी। जितना मैं बता रहा हूँ अब एक भी ऐसा नहीं होगा कि हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ ली जाए, तो सब कुछ मैक्सिमम मिनिमम मिनिमम रखा गया है। इंडियन नेशनल मूवमेंट की तरफ से पाँच क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ज्योग्राफी में पाँच क्वेश्चन, इंडियन इकोनॉमी में पाँच question, Indian constitution public administration में पाँच नंबर आपके पूछे जाएंगे, पाँच क्वेश्चन आएंगे। जनरल साइंस के पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एलिमेंट्री अर्थमेटिक में यानी कि जो प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट जो भी आप पढ़ते हैं पाँच नंबर के आएंगे। टाइम एंड वर्क से पाँच क्वेश्चन टोटल मिला के मैथ के जो भी क्वेश्चन होते हैं जो आप पढ़ते हैं एडवांस मैथ उसके पाँच क्वेश्चन आएंगे। जनरल हिंदी के भी पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल इंग्लिश के भी पाँच क्वेश्चन, जनरल लॉजिक रीजनिंग में भी पाँच क्वेश्चन। पहले क्या होता था कि रीजनिंग क्वेश्चन ज़्यादा कर दिए, कहीं हिस्ट्री क्वेश्चन ज़्यादा कर दिए, कहीं जीके जीएस ज़्यादा कर दिए और रीजनिंग कम कर दी, ऐसे क्वेश्चन होते थे। लेकिन अब सब इक्वल आने वाला। करंट अफेयर दस नंबर की आएगी, जनरल अवेयरनेस यानी जीए दस नंबर की आएगी और हिंदी गद्यांश और व्याकरण दस नंबर की आएगी, यानी हिंदी व्याकरण भी दस नंबर के आने वाली है। जिन्होंने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहीं पर आपको न्यू वैकेंसी का अपडेट, गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले मिलने मिलती रहती है। आपके अगर कोई भी डाउट हो यूपी ट्रिपल एस सी की पीईटी एग्जाम को लेके, इसकी वैकेंसीज को लेके, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए आपको रिप्लाई जरूर दूंगा, क्योंकि कमेंट बॉक्स ही इसीलिए होता है कि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। बात कर लेते हैं इसमें ई डब्ल्यू एस कब का मांगा गया है। ई डब्ल्यू एस हो या फिर आपके कास्ट सर्टिफिकेट हो, ई डब्ल्यू एस हो, कास्ट सर्टिफिकेट हो, डोमिसाइल हो, तो ये आपका कब का लगने वाला है। यानी कि इसकी जो अप्लाई ऑनलाइन डेट थी उसके पहले की अप्लाई ऑनलाइन डेट, जैसे कि इसकी लास्ट डेट आपको पता है इक्कीस जून इसकी लास्ट डेट है। तो जो भी आपका डोमिसाइल हो या फिर इसमें आपका डोमिसाइल हो या फिर ई डब्ल्यू एस हो, यहाँ मैं ई बना लेता हूँ, यहाँ पे ई डब्ल्यू एस हो या फिर आपका caste certificate, caste certificate state या सेंट्रल का आपके पास दो है, दोनों होना चाहिए। आपके पास डोमिसाइल हो, ई डब्ल्यू एस हो और कास्ट हो, दोनों, दोनों चीज़ें आपकी इक्कीस जून से पहले की होनी चाहिए। जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके हों, कोई भी आपके गवर्नमेंट्स के डॉक्यूमेंट्स हो, इक्कीस जून से पहले होने चाहिए, चाहे तो डोमिसाइल हो, चाहे तो ई डब्ल्यू एस हो, चाहे तो कास्ट सर्टिफिकेट हो। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे, क्लियर हो गए होंगे। जो भी आपके डाउट्स थे मैंने आपको वन बाय वन सारे बता दिए हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइएगा, तब भी मैं नेक्स्ट वीडियो में उस डाउट्स को क्लियर जरूर कर देंगे। वीडियो जरूर बताइएगा, वीडियो को शेयर ज़्यादा कर दीजिएगा और वीडियो बढ़िया लागे हो ना और मेहनत पसंद आई हो ना तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं न्यू वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।